किसी भी रिजन की वज़े से अगर आप बाइक के रियर वील को या तो आप खुद खोल रहे हो या किसी और परसन से आपकी बाइक का जो वील है आप खुलवा रहे हो तो रिजन कोई भी हो सकता है या तो आप पंचर बनवाने के लिए वील को खुलवा सकते हैं या फिर इस बोल्ट को जरा दोबारा आप चेक करें कहने का मतलब है यह बोल्ट बिल्कुल प्रोपर टाइट होना चाहिए इनकेस इस बोल्ट को आप कसना भूल गया या टाइट करना भूल गया कोई भी विल जो खोलता है तो क्योंकि बाइक जब शलेगी तो बाइक में वाइबरेशन वगयरा भी होता है तो हो सकता है कि यह डिब्री यह जो नट है यह खुल जाए इसके बाद बोल्ट बाहर भी आ सकता है गिर सकता है क्योंकि ये पत्ती इस drum plate को hold करने का काम करती है जब bolt बाहर निकल जाएगा तो ये जो drum plate है ये free हो जाएगी यानि ये unhold हो जाएगी अपनी जगा से अब होगा क्या कि जब भी आप brake apply करेंगे तो जो drum plate है wheel के साथ rotation करने लगीगी यानि drum plate पहिये के साथ घुमने लगीगी तो आप चहा कर भी brake को मतलब unhold नहीं कर पाएगी brake को अगर आप प्रेस करके छोड़ भी देंगे तब भी जो wheel वो skit करेगा यानि घुमेगा नहीं पहिया आपका jam हो जाएगा और bike इस से unbalance भी हो सकती है हो सकता है कि कोई दुरगट ना भी हो जाए तो आप इस bolt को जरूर चेक करिए